आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। आज मैं सबका स्वागत करना चाहती हूँ ये बोलकर जय हिंद। मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा आप सबका तहे दिल से स्वागत करती हूँ दूरदर्शन यादगिरी के इस हिंदी प्रोग्राम Chameli में। अब मेरी बात सुनिए। काला कोट पहनकर जिन वकीलों पर हमें न्याय दिलाने की जिम्मेदारी है, उनको ये सारा देश, ये सारा समाज और दूरदर्शन का ये सारा स्टूडियो बहुत बहुत आभारी है। आज हमारे साथ एक बहुत ही खास मेहमान जुड़े हैं दूरदर्शन के इस स्टूडियो में, Chameli हिंदी प्रोग्राम में आज हमारे साथ, जो कि एक बहुत ही Sr Advocate है in high court of Telangana. Supreme court में भी काफ़ी ये केसेस लड़ चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट के ये एडवोकेट हैं। Member of executive board Bharatiya Janata Party से ये कई सालों से जुड़े हैं। तेलंगाना में भाजपा सरकार ने जो बहुत खूबसूरत काम किया है, आज हम हमसे बात करने जा रहे हैं। ये तो हो गई उनकी प्रोफेशन की बात। काफ़ी सालों से एकेडमिया से जुड़े रहे हैं, नलसर लॉ यूनिवर्सिटी से ये जुड़े रहे हैं, बार काउंसिल ऑफ इंडिया में ये बहुत एक्टिव मेंबर रह चुके हैं। मैं बोलते बोलते थक गई, बट ये काम करते करते नहीं थके। हम बहुत ही खुश हैं, बहुत ही हमारा आज सौभाग्य है कि आज एन रामचंद्र राव जी आज हमारे साथ दूरदर्शन यादगिरी के इस हिंदी प्रोग्राम Chameli में आए, हमसे जुड़े और हमसे आज बात करने जा रहे हैं अपने प्रोफेशन के बारे में, जो उनमें नेशनलिज्म की भावना कूट कूट के भरी है उसके बारे में, और आज की यूथ कैसे अपने आप को इतना एम्पावर कर सकती है कि वह देश के काम आ सके, अपनी सोसाइटी के काम आ सके और अपने आप के काम आ सके। आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में।
नमस्कार।
आ, आपके इंट्रोडक्शन में तो मैंने इतना कुछ बोला, बट I am sure आप इतना कुछ कर चुके हैं, इतना कुछ आज आप कर रहे हैं कि हमारा सौभाग्य है कि आज आप हमारे साथ जुड़े हैं। काफ़ी सालों से, मेरे ख्याल से शायद बचपन से ही आप एक, एक कार्यकर्ता रहे हैं, एक्टिविस्ट रहे हैं। आप में ये नेशनलिज्म की भावना कहाँ से जागरूक हुई, कहाँ से पैदा हुई?
सबसे पहले तो मैं <clears throat> आभारी हूँ, आपने जो बात मेरे बारे में बताया। <laughs> छोटी, मैं तो छोटा सा आदमी हूँ। वैसे बात यह है कि मेरा जो, मेरी जो पढ़ाई हुई थी वो जो केंद्रीय विद्यालय में हुई थी और वहाँ पर जो है देश से विभिन्न भागों से लोग आते थे, बच्चे पढ़ते थे, पंजाबी लोग थे, तमिल थे, मलयालम थे।
जी। जी।
तो उसी समय जो है इस देश के बारे में एक विभिन्नता में एकता हम वहाँ देखते थे।
बिल्कुल।
और उससे जो है, और हमारे यहाँ पर जो पढ़ते थे जब लड़के ज़्यादातर मिलिट्री बैकग्राउंड के लोग रहते थे, तो उसे इस देश के बारे में, देश की संस्कृति के बारे में, देश की एकता के बारे में वो लगाव जो एक जुनून बन गया कि देश अपना एक है, इतने लोग वहाँ से आते हैं, अब सब फिर भी हम एक हैं करके, ऐसा एक एक ऐसी भावना थी हमें।
जी। वाओ। जी।
तो ये आते आते आ, हम मेरी जो पढ़ाई थी आ, स्कूल के बाद मैंने डायरेक्ट डिग्री गया, डिग्री के लिए गया था, क्योंकि उस समय पे एलेवेंथ क्लास हम डायरेक्ट डिग्री जाते थे।
अच्छा।
All India higher secondary course था हमारा, सेंट्रल सीबीएसई का।
जी।
और जब मैं डिग्री कॉलेज गया था तब इमरजेंसी था और इमरजेंसी को हटाया गया था उन्नीस सौ सतहत्तर में, और वहाँ उस समय पर छात्र संघ के चुनाव घोषित किए गए थे और ए बी वी पी से मैं वहाँ पर चुनाव लड़ा था।
ओह! जी। जी।
और ए बी वी पी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद एक राष्ट्र भावना से प्रेरित होकर कुछ लोगों ने इसकी स्थापना की थी।
अच्छा। जी। जी।
हाल ही में 9 जुलाई को इसकी स्थापना दिवस भी मनाए गए थे, पचहत्तर स्थापना सेवेंटी फिफ्थ फाउंडेशन डे।
अरे वाह! जी।
तो उससे जो मेरा जुड़ना था, उसमें जब मैं वहाँ के लोगों से मिलता था और मदन दास जी, दत्तात्रेय होसबोले जी या गोविंदाचार्य जी, इनसे जब उनकी जब मैं सुनता था उनके भाषण वगैरह, तो देश के बारे में अच्छी अच्छी बातें, व्यक्ति निर्माण के बारे में, ये सब हमें मतलब सिखाया गया था।
जी। जी।
तो ये विद्यार्थी परिषद से जो मेरा संबंध है, इससे राष्ट्रभक्ति और देशभक्ति ये भावना मेरे दिल में पनपने लगी थी और उसको मैं लेके आगे गया और आज भी मैं उसी सिद्धांत पर और उसी भावना पर, उसी विचारधारा पर मैं विश्वास करता हूँ।
जी। फैंटास्टिक। मतलब आप एक जिस संस्था में आप पढ़ते थे केंद्रीय विद्यालय, जैसे मिनी इंडिया कह सकते हैं उसे।
इंडिया इंडिया सही बात है।
जी, और वहीं से आपकी जो ये जर्नी है, जो ये शुरुआत है, वो आज भी आप कई मतलब उसे सक्सेसफुली कई प्लेटफॉर्म्स पे।
नहीं, यहाँ पर क्या है कि आ, हर इतिहास में एक, हर जगह एक मोड़ होता है।
जी।
जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत देश को आज़ादी मिली, उसके बाद जो इमरजेंसी आया था सेवेंटी फाइव में, तो ये जो सेवेंटी फाइव टू सेवेंटी सेवन एक मोड़ था और हम टर्निंग पॉइंट थी, थी भारत के एक इतिहास में, राजनीतिक इतिहास में।
जी। जी। टर्निंग पॉइंट्स। जी। ट्रू, ट्रू।
और उस पीरियड का जो हम लोग जब जवान बने थे और सतहत्तर में जब इमरजेंसी का जो उठाया गया था, इमरजेंसी क्यों लगाया गया था, इमरजेंसी किस लिए लगाया गया था, इमरजेंसी में क्या क्या हुआ था, हमने सब देखकर पढ़कर हम विद्यार्थी बने थे।
जी। जी। जी।
तो वो जो है एक राजनीतिक भावना जो है कई लोगों में उस समय कम्युनिस्ट बने थे उस समय पे, कोई नक्सलाइट्स बने, कोई, लेकिन ज़्यादातर लोग जो हैं राष्ट्रभक्ति से जुड़े विद्यार्थी परिषद में काम करते थे।
फैंटास्टिक। जी।
और आज भी राज्य Vidyarthi Parishad is number one student organisation और मैं, मुझे गर्व है कि मैं उससे जुड़ा हूँ।
बिल्कुल।
<laughs>
<laughs> फैंटास्टिक। आपकी जर्नी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही है because जिस टर्निंग पॉइंट को आपने एक पॉजिटिव मोड़ दिया अपनी ज़िंदगी में, वो बहुत ही काबिल तारीफ़ है। आपने अपनी ज़िंदगी का एक मकसद चुना, अपने इस पर्पस को, देशभक्ति को आप एक सही दिशा में ले गए, ये बहुत ही अपने आप में एक काबिल तारीफ़ है। आप लॉ से किस तरह जुड़े? लीगल प्रोफेशन में आप खैर एक सीनियर, बहुत ही सीनियर एडवोकेट हैं, आपने काफ़ी सेंसेशनल केसेस भी लड़े हैं, हाई कोर्ट में भी, सुप्रीम कोर्ट में भी, जो कि जो कि कोई छोटा अचीवमेंट नहीं है। मतलब इट्स, आप बोल रहे थे जैसे आप छोटे आदमी, बिल्कुल नहीं। आप जैसे मैंने बोला कि एक एडवोकेट की बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है काला कोट पहनकर न्याय दिलाने की, कॉन्स्टिट्यूशन और लॉ को अपहोल्ड करने की, तो आप एक बहुत ही खास जगह रखते हैं हमारी सोसाइटी में।
सबको यही मतलब होता है कि मेरे पिताजी इंजीनियरिंग कॉलेज के प्रोफेसर थे, वो डीन भी रहे हैं उस्मानिया यूनिवर्सिटी में, तो बीएचडी में भी काम किए थे।
जी। अच्छा।
तो लोगों को लगता था कि ये भी इंजीनियरिंग बनेगा। मैं मैथ्स में बहुत अच्छा था, बाकी सब्जेक्ट्स में थोड़ा वीक था, लेकिन मैथ्स में थोड़ा अच्छा करता था।
अच्छा। <laughs> जी।
और मेरे पिताजी तो मुझे डांट वाट कर पढ़ाते थे, चलो इंजीनियरिंग बनाएंगे मेरे बेटे को, लेकिन मेरे दिल में इंजीनियरिंग बनने का शौक ही नहीं था।
ओह! <laughs> अच्छा।
मैं वैसे बचपन से मेरे मुझे जो है ये सामाजिक मुद्दे पर, सामाजिक विषयों पर ज़्यादा रुचि थी।
जी। जी।
और मैं जब डिग्री में जब किया था तो मैं तीन साल कॉलेज का छात्र संघ का मैं अध्यक्ष बना।
वाओ!
तीन साल वो रिकॉर्ड है आज तक विद्यार्थी परिषद से आज तक उसको रिकॉर्ड कोई तोड़ा नहीं है, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट पे जीत सके होंगे, लेकिन प्रेसिडेंट के पोस्ट पे, क्योंकि कॉलेज हमसे शुरू हुआ था, तो मैं तीन साल मुझे मौका मिला खड़ने का और मैं तीन साल जीता।
जी। जी। फैंटास्टिक।
और उसी बार बाद में एमए जब मैं कर रहा था, एमए राजनीतिक शास्त्र कर रहा था, तो उस समय पर दो साल मैं नक्सलाइट्स के अगेंस्ट में हारा था।
जी। ओह!
और इसके बाद लॉ कॉलेज में मैं एडमिट किया।
जी।
और लॉ बनने का, लॉयर बनने का मेरा बचपन से एक एक पैशन था, मैं मैं बनना चाहता था। इसलिए कि जब मैं छात्र संघ का जब प्रेसिडेंट था, लोग कई लोग मेरे पास आते थे, बच्चे बच्चे स्टूडेंट्स आते थे, उसके लिए, इसके लिए, वो मांग के लिए, ये मांग के लिए।
वाओ! जी।
तो लोग बोलते थे जब मैं डिस्कस, अरे तो अच्छा एडवोकेट बनेगा ऐसा।
<laughs>
वो वो जब वो सबकी वकालत लेके मैं प्रिंसिपल के पास जाता था, उनकी वकालत करता था छोटे छोटे समस्याओं पर।
<laughs> जी। Very nice. <laughs>
और यूनिवर्सिटी में भी लड़ाई गड़बड़ झड़बड़ वो स्ट्राइक्स वगैरह करता था।
जी।
तो <clears throat> उस समय क्या था कि आजकल जो आप देख रहे हैं दौड़ है, मैं हमेशा बोलते रहता हूँ कि बच्चे जो है आजकल इंजीनियरिंग करेंगे, फार्मेसी करेंगे, मेडिसिन करेंगे, इसी के पीछे भाग रहे हैं।
जी।
कोई बीए नहीं करता, कोई एमए नहीं करता, कोई एमएससी नहीं करता, कोई बीएससी नहीं करता, कोई बीकॉम नहीं करता।
जी।
हर माँ बाप अपने बच्चे को इंजीनियरिंग पढ़ाओ, ये पढ़ाओ, उसको पढ़ना भी अगर नहीं आता तो ज़बरदस्त पढ़ाते हैं बच्चे को।
जी।
आठ आठवीं से उठाकर उसको एमसेट का एग्ज़ाम लिखाते हैं, तो उसका बचपन जाता है, जवानी जाती है, पूरी जाती है।
ट्रू।
और देश के बारे में, समाज के बारे में सोचने का समय नहीं रहता।
जी।
तो इस बैकग्राउंड में हम लोग जब विद्यार्थी थे तो लॉयर बनने का एक हमारा सपना था।
जी।
मैं I became lawyer by choice, not by default.
अच्छा।
क्योंकि लोग कहते हैं कि lawyers profession is last resort of anyone. हम लोग ऐसे नहीं, मेरे घर में मैंने कहा, मैंने एम ए एग्ज़ाम लिखा था, एम ए पढ़ा, एम ए पढ़ के बाद लॉ किया और लॉ मेरे को फर्स्ट टाइम ही मुझे एंट्रेंस में आया था, लेकिन मैं नहीं लिया क्योंकि अब A B P arts college में वीक था, तो हम उसको बढ़ाने के लिए मैं वहाँ एडमिशन लिया।
जी। जी।
और हम आने के बाद जो है ए बी पी अच्छा काफ़ी तरक्की की।
अच्छा।
बाद में मैंने एम ए किया, एम ए के बाद लॉ किया। लॉ में भी मैं वहाँ पर छात्र संघ का चुनाव जीता, मैं जनरल सेक्रेटरी बना।
जी।
फिर एडवोकेट जो प्रोफेशन के जस्टिस पर्वत राव जी थे, जो मेरा एनरोलमेंट मूव किए थे, तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम राजनीति में है, लेकिन राजनीति करना है तो प्रोफेशन मत करो।
जी। अच्छा।
हाँ, अगर प्रोफेशन करना है तो मैं तुम्हारा साइन करूँगा, अगर तुमको कोर्ट को रेगुलर आना पड़ेगा।
अच्छा।
और मुझे फिर मैंने सोचा कि राजनीति कभी भी जा सकते हैं, तो हम पहले एडवोकेट बनेंगे, नाम कमाएंगे, और मैं एडवोकेट बन गया।
ओके। अच्छा। <laughs> जी।
और एडवोकेट बनते हुए भी मैंने जो केसेस किए थे, ज़्यादातर ए बी पी के जो केसेस होते थे, बीजेपी के कोई केसेस होते थे, या आर एस एस के, बी एम एस, कुछ भी होते, हम मैं करता था और पैसा नहीं लेता था, फ्री में करता था।
जी। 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 अच्छा।
हाँ, उनके केसेस।
अच्छा।
दूसरे केसेस मैं लेता हूँ क्योंकि मुझे भी अपने परिवार को चलाना है ना।
जी, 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 बिल्कुल।
हाँ, तो, आ, तो वैसा जो है मैं विद्यार्थी परिषद के लिए, बीजेपी के लिए और आरएसएस सब के लिए मैं एडवोकेट बनने के बाद उनके केसेस लेना शुरू किया, उनके फ्री करता था मैं, और वो भी मेरे से संतुष्ट थे।
<laughs> वेरी नाइस। <laughs>
और वैसा दूसरे केसेस वो लोग भेज देते मुझे।
जी।
उसके बाद मैं बार एसोसिएशन में भी खड़ा, वहाँ जीता मैं।
अच्छा।
बार एसोसिएशन का जनरल सेक्रेटरी था, प्रेसिडेंट था। फिर बाद में बार काउंसिल मेंबर जीता, दूसरी बार भी जीता, फिर बार काउंसिल ऑफ इंडिया का सदस्य बना मैं।
जी, जी।
<laughs> तो मेरी जो सारी ज़िंदगी है, मतलब छात्र जीवन से लेकर मेरी जो व्यावसायिक जीवन है, प्रोफेशनल लाइफ जो है, वहाँ तक मैं स्ट्रगल करते रहा हूँ।
जी। जी।
मैं मैंने इलेक्शन खड़ा है, मैं इलेक्शन हारा है, और उस मैं तो अपना अभी भी आज आज भी इलेक्शन खड़ रहा हूँ, जीत रहा हूँ, हार रहा हूँ। ये मेरी ज़िंदगी का, मैं तो हार और जीत को इसीलिए मैं बराबर से लेता हूँ और बैलेंस लेता हूँ।
काफ़ी बैलेंस आ चुका है आपकी लाइफ में।
नहीं नहीं, और मैं इसको I take defeat and victory with the same grace and मेरी ज़िंदगी ने मुझे वो सिखाया है कि किस तरह से इस सबको झेलना है।
वेरी बहुत खूबसूरत।
तो ये जो एडवोकेट बनने का जो मेरा सपना था, और मेरे पिताजी भी बोले थे नहीं नहीं तो इंजीनियरिंग जा नहीं जाओ, तुम एडवोकेट बनो, you are you have leadership qualities, तो इसी में जा।
जी। Very nice.
तो
आपकी इन बातों से एक बहुत दो बहुत खूबसूरत मैसेज उभर कर आए हैं जो हमारी ऑडियंस आज देख रही है, उन्हें हम बताएं कि हार जीत का ये जो बहुत खूबसूरत बैलेंस है रामचंद्र राव जी की लाइफ में, इन्होंने इसे बहुत खूबसूरती से एम्ब्रेस किया है। 2015 में आप MLC इलेक्शंस के लिए खड़े थे और एक ह्यूज मार्जिन से आप जीते भी हैं। उसी दौरान आप शायद एमएलए के इलेक्शंस में भी खड़े थे, बट उसमें आप बहुत ही एक छोटे मार्जिन से हार गए।
छोटे माजी
बट देश के प्रति, सोसाइटी के प्रति इनका जो काम करने का जज्बा है, ये कभी कम नहीं हुआ।
अ, दूसरी बात आप ये भी बता रहे थे कि आप बीजेपी से जुड़े हैं, उनकी केसेस वगैरह भी आप सब you know free में करते हैं, आरएसएस के, एबीवीपी के। अ, आप बीजेपी के अमित शाह जी की टीम में आप मेंबर ऑफ एग्जीक्यूटिव बोर्ड रहे हैं और अभी भी आप बीजेपी से जुड़कर काफ़ी खूबसूरत काम हमारी समाज के लिए कर रहे हैं। अ, भाजपा सरकार आज नौ साल सेलिब्रेट कर रही है देश की अ, सत्ता में रहने की। अ, उनसे जुड़े रहकर आप हमें ये बताइए कि भाजपा सरकार ने देश के लिए, खास करके तेलंगाना के लिए कितना खूबसूरत काम किया है, इस इससे हमारी ऑडियंस को जागरूक कराइए।
नहीं, ये ये तो है, बहुत सोचने की बात है कि देखिए देश में अगर हमने कुछ प्रगति कहीं देखा है, आ, मुझे याद है आ, कि जब मैं मेरी नई नई शादी हुई थी तो टेलीफोन कनेक्शन और गैस कनेक्शन की बहुत ज़रूरत थी, क्योंकि मैंने मेरा प्रोफेशन और मेरी शादी एक ही साथ ऑलमोस्ट एक ही साथ हुई थी, आ, एक महीना इधर उधर।
जी। जी। अच्छा। अच्छा।
तो मेरे पिताजी ने कहा कि अब तेरे को अलग टेलीफोन ले लो और कभी ज़रूरत पड़ा तो तुमको अलग होना पड़ेगा, तो तुम अलग गैस स्टोव भी ले लो, गैस ले लो।
अच्छा। वाह।
तब उस समय में क्या होता था कि हमको एमपी जो जीते थे तो कूपन देते थे और उस कूपन से आउट ऑफ ऑर्डर में आपको आता था, आउट ऑफ टर्न में आता था टेलीफोन और गैस।
जी। ओके। अच्छा। गैस।
नहीं तो वरना आपको एक साल दो साल रुकना पड़ता था, उसके लिए कतार लगना पड़ता था।
अच्छा।
अब वो मेरे ख्याल से आपने वो समय देखा नहीं होगा या याद भी नहीं होगा आपको, कभी आपके पिताजी से पूछ लीजिएगा ऐसा कैसा होता था करीब।
देखा नहीं है। जी।
लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी जी उसी टाइम पे बने थे प्रधानमंत्री और यहाँ दत्तात्रेय जी हमारे एमपी थे, तो उनके कूपन से मैंने गैस लिया और ये लिया।
जी। जी।
लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी जी आने के बाद gas on on demand connection immediately, और दो दो गैस मिलते थे सिलेंडर, और टेलीफोन कनेक्शन भी आपको ऑन डिमांड, सवेरे अप्लाई कीजिए आपको आफ्टरनून तक आपके घर पे टेलीफोन कनेक्शन आ जाएगा।
अच्छा। करेक्ट। जी। फैंटास्टिक।
आजकल तो अलग बात है कि अब मोबाइल आ गए हैं, आ गए, वो सब अलग बात है।
जी, जी, जी।
तो उस समय परिस्थिति उतना बदलाव आया था देश में, एक रेवोल्यूशन था।
जी।
उसके बाद देश में देखिए सड़कों की जो निर्माण देख रहे हैं आजकल।
जी।
उस समय हमारे गांव जब जाते थे हम बैलगाड़ी में जाते थे, और उस समय बैलगाड़ी के लिए भी रास्ता मट्टी का रास्ता था।
ओह!
लेकिन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने साठ हज़ार करोड़ से उस समय पर ग्रामीण प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना से पूरे देश में गांवों को ब्लैक टॉप रोड दिया है, ट्रांसपोर्ट सिस्टम बढ़ गया है।
जी। जी।
और हमारे देश में जो है फोर क्वाड्रेंगल रोडवेज जो बने हैं, प्रधानमंत्री चतुर्भुज जो योजना रोड सर ये है, उसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी की जी की सरकार ने बनाए थे।
जी।
उसके बाद में मोदी जी की सरकार आई।
जी।
अब मोदी जी की सरकार में देखिए आप, हमारे देश में मोदी जी आने के बाद इस नौ साल में सौ से ज़्यादा एयरपोर्ट खुले हैं, सौ से ज़्यादा।
जी।
अब शिरडी जाते हैं लोग, शिरडी में एक एयरपोर्ट है।
जी।
उस समय लोग घूमने के लिए सिक्किम जाते थे, बागडोगरा उतर के जाते थे एयर फ्लाइट में। आज सिक्किम में एयरपोर्ट एयरपोर्ट है आपको। गोवा में मिलिट्री का एयरपोर्ट इस्तेमाल किया जाता था, आज गोवा में एक प्राइवेट एयरपोर्ट बना हुआ है।
जी। जी, जी, जी।
इतने मतलब आप हर जगह बोल दीजिए, गांव हर इसमें आपको एयरपोर्ट्स की जो है और पोर्ट्स हैं।
इंफ्रास्ट्रक्चर। जी।
आज पोर्ट्स भी इतने मतलब डेवलपमेंट हो रहे हैं कि देश में सारे जगह पर पोर्ट्स का नवनिर्माण हो रहा है, मॉडर्नाइजेशन हो रहा है, उसका आधुनिकीकरण हो रहा है।
जी।
और रेलवेज देखिए आप, अभी उस समय हम खटारा रेलवे में जाते थे, लोग बोलते थे अरे इंडियन रेलवे क्या चढ़े।
जी।
मैं यूरोप में यूरो रेल में चढ़ा था, तो मैंने सोचा कि अपने देश में भी इस तरह का जब रेल होना चाहिए, मैं दिल में रहता था।
जी।
लेकिन आज वो सच हो रहा है। आज वंदे भारत, आज हमारे पास हर शहर से जुड़ने वाले वंदे भारत, कम से कम अब तक तीस तीस पैंतीस वंदे भारत का उद्घाटन हो गया है।
वंदे भारत। और सारी ट्रेनें मेक इन इंडिया है, सारी या बिल्कुल।
मेक इन इंडिया है, वो एक बड़ी बात है। इतनी बड़ी बात है कि मेक इन इंडिया। अब बुलेट ट्रेन भी आ रही है हमारे पास, तो बुलेट ट्रेन भी स्टार्ट हो जाएगी।
जी।
अब वो तो ये मतलब डेवलपमेंट के लिए बोले। और जो है अब देख लीजिए, कोरोना के समय पर सारे विश्व में लोग घबरा गए थे, बड़ी बड़ी आर्थिक शक्तियां भी अपने आप को संभाल नहीं सके।
जी।
अमेरिका हो, रूस हो, चाइना हो, सब घबरा गए, लेकिन भारत नहीं घबराया।
जी।
उसी पीरियड में भारत ने लोगों को टीका का ये दिया और पूरे पॉपुलेशन को दिया।
करेक्ट।
130 करोड़, 130 करोड़ जो हमारी जनता है, इस पूरी आबादी को एक नहीं दो दो टीका दिए और बूस्टर डोज दिए।
वैक्सीनेटेड। जी।
मैं परसों हाल ही में अमेरिका जाके आया था, वहाँ पर लोग बोल रहे हैं कि केवल 60% लोग अभी वहाँ टीका लिए हैं, लेकिन हमारे देश में सारे के सारे पूरे जनता को, पूरे आबादी को हमें टीका, दो दो टीका बूस्टर डोज हमने दिया।
ओह! वैक्सीनेशन।
ये बहुत बड़ी उपलब्धि है भारतीय जनता पार्टी सरकार की।
फैंटास्टिक, बहुत अच्छी बड़ी अचीवमेंट।
एक दूसरी उपलब्धि यह है कि इस समय पर जब लोग जो है हमारी आर्थिक व्यवस्था को क्या होगा घबरा रहे थे, कई देश तो आर्थिक व्यवस्था में उनको वो अपने देश को संभाल भी नहीं सके थे।
जी।
उस समय पर भारत आज इस कोविड के सिचुएशन के बाद भी आज हम दुनिया में पांचवी सबसे बड़ी आर्थिक व्यवस्था है, गति तेज गति से आगे बढ़ने वाली व्यवस्था हमारी है। Fifth largest economy in the world. आज हम देश पूरे विश्व में, आज मैं आपको बता दूं कि हम तीसरे स्थान पे हैं बिजली के उत्पादन में।
फैंटास्टिक।
रशिया और जापान के बाद आज भारत जो है तीसरे स्थान पे है। आज कई राज्यों में आप देखेंगे कि आज बिजली की कटौती नहीं होती है।
वाह! जी।
और उसके बाद बिजली से मैं बोल रहा हूँ, इसीलिए बोल रहा हूँ, आज देश में ऐसा कोई गांव नहीं है जहाँ बिजली नहीं है। मोदी जी आए और सारे देश में हर गांव को आज उन्होंने बिजली दी है।
ऑसम।
और यहाँ पर देखिए, उस समय पर लोग यूरिया के लिए लड़ते थे, आज यूरिया आपको मुफ्त मतलब फ्री मार्केट में मिल रहा है, आपको कहीं ब्लैक मार्केटिंग नहीं है, किसानों को लड़ना नहीं पड़ता है, किसानों को लंबी लंबी कतारों पे आजकल ब्लैक खरीदने खरीदने के लिए कोई यूरिया नहीं खरीदता है, आज फ्री मार्केट में मिल रहा है।
फैंटास्टिक। जी। जी। ट्रू।
मतलब इस तरह की जो प्रगति हुई है देश में, ये कोई मामूली बात नहीं है। नौ साल में जो हमने प्रगति की है देश के लिए।
जी।
और सबसे बड़ी बात तो ये है कि हमारे पड़ोसी हमें बहुत तंग करते थे, हमारे पड़ोसी घुसपैठियाँ भेजते थे हमारे पास, और पूरे देश दुनिया में कुछ देश ऐसे थे जो उनको सपोर्ट करते थे, लेकिन आज भारत जो है पूरे दुनिया में आज ऐसा देश है कि सारे देश हमारे साथ खड़े हैं और उस देश को अलग कर दिए हैं, आइसोलेटेड।
जी। जी। बिल्कुल।
ये हमारी डिप्लोमेटिक पॉलिसी की विजय है। ये सबसे बड़ी उपलब्धि हमारे लिए है।
इंटरनेशनली भी भारत की और मोदी सरकार की जो एक रिकॉग्निशन है, जो छवि बनी है आज उनकी, अ, शायद पहली बार ऐसा हुआ था कि मोदी जी यूनाइटेड नेशंस में जब यूएस जाकर उन्होंने वहाँ के जो प्रेसिडेंट के इनविटेशन पे जब वो गए थे और उन्होंने स्पीच दिया, वो भी पूरे पूरे विश्व में वो बहुत सराहा गया था।
आज छवि बड़ी है, ये एक बार नहीं दो बार।
दो बार।
हाँ, उनको तो वीसा भी निराकार किया गया था, उनको वीसा भी दिया नहीं गया था। हाँ, अब तो बुला के बोले हमारे पास बात करो।
बिल्कुल। देखिए कैसे काया पलट गई।
हाँ हाँ, तो इसीलिए, और वो ऑस्ट्रेलिया गए थे, फ्रांस गए थे, सब जगह गए थे, तो इतने जो है, और मैं मानता हूँ उसमें कोई मतलब, क्योंकि ये हम जनता के सामने, बड़ी जनता के सामने बात कर रहे हैं, तो उसमें राजनीति लाना नहीं चाहता हूँ, लेकिन यहाँ पर एक देखिए कि जो कश्मीर की स्थिति आज है, आज कश्मीर में जो है आतंकवाद कम हो गया, लोग पत्थरबाजी आजकल नहीं कर रहे हैं, वहाँ कम हो गया है।
जी जी। जी। जी।
लोग आज समझते हैं कि हमारी प्रगति हो रही है और हम इस देश के प्रगति के भाग हैं, डेवलपमेंट के भाग हैं हम।
जी। बिल्कुल।
They they feel we are they are inclusive of this nation.
जी।
आज हमारे देश में आज आई आई टीज़ बढ़ाए गए हैं नरेंद्र मोदी आने के बाद, आई एम्स, आई आई एम्स आठ या नौ हमने दिया है, आई I T हमने दिया है, और एन आई टीज़ हमने इंक्रीज़ किया है, और इसके साथ साथ जो है विद्या इसमें मेडिकल कॉलेज हमने पूरे देश में बढ़ाया है, सीट्स बढ़ाए हैं हमने, और हमारे जो मेडिकल फैसिलिटीज़ है आज इतनी बड़ी मात्रा में देश में, आज गरीबों के लिए देखिए, पहले गरीब आप जैसे कि बैंक अगर आप जाएंगे तो बैंक में किसका अकाउंट रहेगा?
जी। जी। मेडिकल कॉलेजेस भी आजकल काफ़ी हैं। जी। जी। जी।
एक अमीर का रहेगा या मिडिल क्लास फैमिली का रहेगा या सरकारी आदमी का रहेगा जिसका जो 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 तनख्वाह है वो बैंक में आता है।
जी।
लेकिन इस देश का गरीब कभी बैंक के स्टेप्स पे कभी कदम नहीं रखा।
नहीं रख पाता।
लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जी आने के बाद प्रधानमंत्री जन धन योजना के कारण आज इस देश का हर गरीब आदमी बैंक के <clears throat> अपने सीढ़ियों पर चढ़ता है और बड़े गर्व से अपने बैंक के अकाउंट में आज वो पैसा डालता है और पैसा लेता है।
धन योजना।
और सरकार भी जो उनको देती है, जो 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 हमारी योजनाओं से उनको मिलता है, किसी भी मद ये दलाली के कारण उनको नहीं आता पैसा, डायरेक्टली बेनिफिशियरी के अकाउंट में जाता है।
फैंटास्टिक। जी। बिल्कुल।
और ये डीबीटी बोलते हैं, डायरेक्ट बेनिफिट transfer.
जी। Benefit transfer.
ये डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के साथ कहीं भी करप्शन नहीं है आपको। और हम अस्सी करोड़ जनता को आज हम मुफ्त में आज हम अनाज दे रहे हैं खाने के लिए कोविड के टाइम पे, और पंद्रह सौ रुपया जो पाँच सौ, पाँच सौ, पाँच सौ तीन बार इन लोगों के अकाउंट में हमने बगैर दलाली के उनके डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र इस सरकार ने किया है।
Fantastic. वाह
कौन कर सकता है इतनी बड़ी मतलब मात्रा में लोगों की सन सेवा के लिए? कितनी योजनाएं आज आप कहीं बीमार हो गए हैं कहीं पर, इस देश में कहीं भी जाइए, पाँच लाख रुपया आपको आयुष्मान भारत की योजना के कारण के तहत आपको फाइव लाख तक ट्रीटमेंट में आपको मिल सकता है।
जी।
और आपको बारह रुपया बैंक में जमा कीजिए, एक रुपया हर महीना। कहीं एक्सीडेंट होता है, कोई किसी कोई अपाहिज बन जाता है एक्सीडेंट के कारण, उसको दो लाख रुपया आता है। इस तरह के कई कारण, कई मतलब स्कीम्स हैं जो गरीबों के लिए काम आते हैं।
एक्सीडेंटल इंश्योरेंस जी।
कौन कौन मतलब कितने स्कीम्स जो आज गरीबों के लिए काम आते हैं।
स्कीम अपने आप में बनाना और इम्प्लीमेंट करना तो एक एक अलग बात है, बट उस चीज़ को एक्चुअली uh, जनता तक लेके जाना, उस चीज़ को एक्चुअल बेनिफिशरी तक लेके जाना, एक पूरे सिस्टम को अपरूट करके उसे नई तरीके से इम्प्लीमेंट करना, ये बहुत ही काबिल तारीफ़ है। ऐसे देखा जाए तो डिजिटली भी आज की मोदी सरकार की एक चीज़ ये भी बहुत खास है कि उन्होंने रियलाइज़ किया है the power of social media.
सही बात,
आजकल का जो यूथ है स्पेशली जितना सोशल मीडिया से कनेक्टेड है, जितना डिजिटल है, उस चीज़ को यूपीआई ट्रांजैक्शंस में भारत आज पूरे विश्व में सबसे नंबर वन देश है और जो सेकंड है वो भी काफ़ी काफ़ी पीछे है भारत से।
सबसे ज़्यादा है।
तो ये भी अपने आप में एक पूरा चेंज ऑफ माइंडसेट है। मन की बात के भी सौ से ज़्यादा एपिसोड मोदी जी लोगों से बात कर चुके हैं, तो ये भी अपने आप में एक रेवोल्यूशन क्रिएट किया है उन्होंने। स्पेसिफिकली आप बीजेपी से बहुत क्लोजली जुड़े हैं, तेलंगाना में इसका इम्पैक्ट हमने किस तरह से देखा है?
मैं तेलंगाना के जाने से एक मिनट यूपीए का बता रहा हूँ।
बिल्कुल।
ये देखिए, आज तरकारी बेचने वाली या रिक्शा चलाने वाला पैसा देते हैं, नहीं साहब आप ट्रांसफ़र कर दो, जो वो फ़ोन रखेगा उसको ट्रांसफ़र कर दिए।
हाँ। <laughs> हाँ। यूपीआई कर दीजिए। हाँ, बिल्कुल।
ये इतना जो है अमेरिका और इंग्लैंड में भी, यूरोप में भी नहीं है।
नहीं होता, बिल्कुल।
ये मैं घूम के आ चुका हूँ, देख चुका हूँ। ये यूपीए का बड़ा, बहुत सबसे बड़ा ये है।
जी। आजकल तो मंदिरों में भी क्यूआर कोड्स लगे कि आप स्कैन करके <laughs> पैसा दे दीजिए।
हाँ, क्यू आर कोड लगे, आप दे दीजिए, कहीं भी दे दीजिए।
<laughs>
तो इतना जो है अब कैशलेस ट्रांजैक्शंस जो हो रहे हैं, आज इंडिया is number one.
जी। जी।
पहले प्लास्टिक मनी, प्लास्टिक मनी बोलते थे, अब प्लास्टिक मनी भी नहीं है, डिजिटल मनी है, डायरेक्ट पूरा डायरेक्ट डिजिटल मनी आ गया है।
डिजिटल। <laughs> बिल्कुल।
अब दूसरी बात ये रही कि तेलंगाना के बारे में, तेलंगाना के बारे में देखिए, हाल ही में मोदी जी आए थे और काजीपेट में wagon overhauling and production unit का उन्होंने उद्घाटन किया था।
जी। हाँ। जी।
वो 500 करोड़ से ज़्यादा अभी फर्स्ट फेज़ पे लगेगा और उसमें क्या है, हर महीने सौ वैगन मैन्युफैक्चरिंग होने वाले हैं वहाँ पर, और उससे तीन हज़ार से ज़्यादा लोगों को वहाँ पर नौकरी मिलने की संभावना है।
जी। वाह। नौकरी में। फैंटास्टिक।
दूसरी बात, वहाँ टेक्सटाइल पार्क का वहाँ पर उद्घाटन किया गया था।
जी।
तीसरी बात रही कि वहाँ पर ये नेशनल हाईवेज़ जो है, ये नेशनल हाईवेज़ जो है आज नितिन गडकरी जी के डिपार्टमेंट में इस देश में सबसे पहले जब मोदी जी आए थे और पहले की जो सरकार थी, सिर्फ छः किलोमीटर हर दिन वो लोग ले करते थे, निर्माण करते थे।
जी। अच्छा।
और आज हम कर रहे हैं कम से कम बत्तीस से छत्तीस किलोमीटर आज हर देश में हर रोज़ निर्माण हो रहा है। मैं हाल ही में लेह लद्दाख गया था, 48,000 फीट के ऊपर भी आज बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन बड़ी अच्छी रोड बना रहे हैं ताकि हमारे वहाँ पर मिलिट्री वाले, हमारे जो जवान हैं जो देश की सरहद को अपने रक्षा कर रहे हैं, उनके लिए, उनकी भलाई के लिए और उनके अच्छे मूवमेंट के लिए वो बनाया गया।
छः गुना। जी। फैंटास्टिक। जी। जी।
तेलंगाना में भी एक लाख तीन, एक, एक लाख तीन हज़ार करोड़ से आज हमने नेशनल हाईवेज दिए हैं, बारह नेशनल हाईवेज कम से कम आज अप्रॉक्सीमेटली बोल रहा हूँ, आज तेलंगाना को हमने दिया है।
वाओ। जी।
आप देखिए यादगिरीगुट्टा से वरंगल और वरंगल के बाद भूपालपल्ली, या नहीं तो कोदाड, करीमनगर, खम्मम, वो उस तरह से एक आज संगारेड्डी से पिटलम, पिटलम से नांदेड़, इस तरह का मतलब ये जो सिक्स लाइंस और एट लाइंस की जो नेशनल हाईवेज बन रहे हैं, फिर कोदाड से जडचल्ला, जडचल्ला से मरिकल, ये जो निर्माण हो, हो रहा रोड से, ये पूरे जो है नेशनल हाईवेज।
रोड से।
और अभी शमशाबाद का जो आपने देखा रोड, या वारंगल के लिए आप रामंतपुर में जो ब्रिज देख रहे हैं, ये पूरे जो है मोदी जी की सरकार ने तेलंगाना को दिए।
जी।
और इसके साथ साथ अभी मैंने यूरिया का जिक्र किया था, यूरिया का प्रोडक्शन के लिए रामगुंडम में छः हज़ार करोड़ से ज़्यादा आज हमने वहाँ पर रामगुंडम फर्टिलाइज़र कॉरपोरेशन का वहाँ पर से री, यानी री स्टार्ट किया है, उसको पुनर् पुनर्निर्माण किया है।
जी। अच्छा।
और उसके बाद सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन के लिए आधुनिकीकरण के लिए हमने फिर यहाँ पंद्रह सौ करोड़ फिर हमने दिया है।
जी।
और एम एम टी एस के लिए हमने पैसा दिया है।
जी।
प्रधानमंत्री आवास योजना के जो हमने पैसा दिया है, उसी पैसे से आज जो भी डबल बेडरूम बने हैं तेलंगाना में, थोड़े भी बने होंगे, उस थोड़े में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार का प्रधानमंत्री आवास योजना के जो अंदर और हड़कों के अंदर से जो उनको निधि मिली है, जो उनको वो फंड्स मिला है, उसी से बन गया।
जी।
और इससे इसके बाद भी लघु सिंचाई योजना के इसमें तेलंगाना को भी बहुत फ़ायदा हुआ है। आप देखिए तेलंगाना में फसल बीमा योजना हमने यहाँ किया है, लेकिन यहाँ की सरकार अब अपनी जो अपनी योजना खुद बना रही है, कहते बता रहे थे, वो अभी तो कहाँ तक उसका अमल हुआ ये मुझे उसका ज़्यादा ज्ञान नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बता सकता हूँ कि आज तेलंगाना प्रगति की राह में नरेंद्र मोदी जी की सहायता से आज तेलंगाना बहुत आगे बढ़ चुका है।
जी।
और सबसे बड़ी बात यह है कि आज गरीबों को एक रुपये का चावल मिलता है और इस एक रुपये के चावल में उनतीस रुपया जो है आज केंद्र सरकार देती है और दो रुपया राज्य सरकार देती है और एक रुपया बेनिफिशरी देता है।
जी। जी। ओह!
मतलब सिर्फ एक रुपया में चावल उसको मिलता है, इसलिए मिलता है कि उसमें नब्बे प्रतिशत जो है वो केंद्र सरकार मोदी जी की सरकार देती है।
जी। प्रतिशत।
तो इस तरह से कई ऐसे मतलब योजनाएं हैं जो तेलंगाना डेवलपमेंट के आगे है।
जी। जी।
और मेक इन इंडिया में आज जब टाटा बोइंग फ्यूज हो या कुछ भी हो, आज हैदराबाद में जो आप देखते हैं कि साइबर जो आ रहे हैं यहाँ पर, कंपनीज आ रहे हैं, ये सब भी मेक इन इंडिया और stand up India, startup India, इन योजना के कारण यहाँ पर कई डेवलपमेंट हो चुके हैं।
एब्सोल्युटली। जी। जी।
यहाँ पर
जी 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 ट्रू। आपने बहुत ही आ, ऐसे फैक्ट्स बताए जो आ, हम हमने स्कीम देखी है, स्कीम सुनी है, बट जैसे आपने बताया कि थर्टी नाइन रुपीज़ जो है वो केंद्र सरकार देती है, twenty nine rupees sorry, चावल और बेनिफिशरी देता है वन रुपी।
twenty nine रुपये
तो ये एज एज नंबर्स जब हम देखते हैं तो हमें लगता है, अब लगता है कि येस मोदी सरकार बताती काम करती है, बट शायद अपने आप को थोड़ा सा ह्यूमिलिटी के कारण <laughs> कम you know बताती है, बट ये हमें देखना चाहिए, जानना चाहिए और सराहना चाहिए। uh, इसी बात पे हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाइएगा। हम बात कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी से जुड़े एक बहुत ही senior advocate of high court and supreme court, academic interest भी उनका लीगल के प्रति काफ़ी है। अभी हम ब्रेक के बाद वापस आते हैं और हमारी उनसे ये बातचीत जारी रखते हैं। Will be back after a short break. Welcome back. Doordarshan Yadagiri के हिंदी प्रोग्राम Chameli की इस प्रस्तुति में आप सबका स्वागत है। हम अभी ब्रेक पे जाने से पहले बात कर रहे थे रामचंद्र राव जी से, जो कि हमें बता रहे थे कि 9 साल भाजपा सरकार जो केंद्र में रही है, उन्होंने कितना खूबसूरत काम किया है देश की, समाज की प्रगति में। तेलंगाना में भी इसका काफ़ी हमने बेनिफिट देखा है। तेलंगाना आज सक्सेस की जिस राह पर चल रहा है उसका एक बहुत बड़ा योगदान दे सकते हैं हम भाजपा सरकार को। काफ़ी सारी स्कीम्स जो भाजपा सरकार ने आज इम्प्लीमेंट करी है, without middle man, without any corruption जो है उन बेनिफिशरी तक वो आज इसका फ़ायदा लेकर गए हैं। uh, ये एक बहुत ही सीनियर एडवोकेट रहे हैं हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के, काफ़ी सेंसेशनल केसेस भी ये लड़ चुके हैं। ये तो हो गई आपकी जो बोल सकते हैं पॉलिटिकल करियर आपका जो, बट एकेडमिक एकेडमिक से भी आप जुड़े रहे हैं, मतलब प्रैक्टिस के साथ साथ पॉलिटिक्स के साथ साथ आप एकेडमिशियन भी रहे हैं। आप कैसे इतनी सारी चीज़ें जगल कर लेते हैं? <laughs> मतलब बहुत मुश्किल है प्रोफेशन में भी रहकर। आप आप एक लेखक भी हैं, मतलब आप आंध्रा ज्योति में एक पूरा लीगल लिखते थे आप, एवरी संडे शायद आपका कॉलम प्रिंट होता था, पर कई साल आपने लिखा है और वो काफ़ी पॉपुलर सेगमेंट रहा है।
लिखता था, लिखता था अभी, हाँ हाँ मेरा लिखा है।
तो इतनी सारी चीज़ें आप कैसे बैलेंस कर लेते थे? घर भी देखना, फैमिली, आपके दो बहुत खूबसूरत बच्चे हैं, सो कैसे आप बैलेंस करते थे ये सारा कुछ?
<laughs> हाँ। नहीं, ये तो सही बात है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा समय जो देता हूँ अपने समाज कार्य के ज़्यादा देता हूँ और प्रोफेशन में उतना इंटरेस्ट लेता हूँ मैं।
जी।
मेरे क्लाइंट्स को मैं टाइम देता हूँ तो मैं अवेलेबिलिटी रहता हूँ।
How nice.
और मैं एक बड़े मेरे सीनियर वकील थे, आ, उनका बेटा मेरा क्लासमेट भी था और हाईकोर्ट का जज भी रहा है, तो पद्मनाभ रेड्डी साहब जो बहुत सीनियर हो गए, तो वो कहते थे कि अगर किसी वकील को सक्सेस होना है तो तीन बड़ी छोटी छोटी बातें हैं, उसको ध्यान में रखना चाहिए।
अच्छा। अच्छा।
एक तो है उसको बहुत हार्ड वर्क, देखा there is no substitute for hard work, तो उसको मतलब केस पे उसको हार्ड वर्क करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी।
Absolutely जी।
दूसरी बात रही कि ईमानदारी, जो आप कोर्ट के साथ हो या आपके क्लाइंट्स के साथ हो, ईमानदारी को आपको बरतनी चाहिए, ये दूसरी बात है।
ओके। जी। जी।
और दूसरी तीसरी बात ये रही थोड़ा सा किस्मत, भगवान का थोड़ा डिवाइन इंटरवेंशन हो बोलते हैं, क्या भी बोलते हैं, ये तीन बातों से आदमी जो है सक्सेस होता है।
<laughs> बिल्कुल, बिल्कुल। जी।
और ये प्रोफेशन ऐसा है कि हर दिन आपको सीखना पड़ता है, हर दिन एक नए नए जजमेंट सुप्रीम कोर्ट में आते हैं, हाई कोर्ट में आते हैं, उनसे आपको फॉलो करना पड़ता है।
बिल्कुल। जी। जी।
तो इस प्रोफेशन में जो अपना रिसर्च करता है, आजकल प्रोफेशन का डायनामिक्स बदल गया।
जी।
एक ज़माने में था कि लोग जो है लॉ करते थे, कहीं नहीं मिला आप आके एलएलबी करते थे, लास्ट रिसॉर्ट।
<laughs> जी। जी।
लेकिन आज नहीं है। एलएलबी जो है आज, या बैचलर ऑफ लॉ हो या एलएलबी हो, आज बच्चे जो हैं आज बहुत सीरियसली ले रहे हैं इस प्रोफेशन को, खासकर फाइव इयर्स कोर्स में जब नए बच्चे कैच दम यंग, जब बार काउंसिल ऑफ इंडिया तब वी आर रेड्डी जी थे चेयरमैन और माधव मेनन जी सेक्रेटरी थे, तो उनका विचार था कि बार काउंसिल एक कॉलेज को स्टार्ट, एक यूनिवर्सिटी स्टार्ट करे।
जी। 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 जी।
तो उसने उस समय पर national law university Bangalore, N I L U बोलते हैं, national institute of law university Bangalore, ये जो है पहली नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी है जहाँ पर फाइव इयर्स कोर्स को स्टार्ट किया गया था और ये बार काउंसिल ऑफ इंडिया के एजिस में स्टार्ट किया गया।
Okay, जी। अच्छा।
और उस वो इतना हिट गया कि लोग बच्चे, अच्छे अच्छे बच्चे जो मतलब सीरियस माइंडेड, वो M B B S engineering जाने की जो बच्चे आज उसमें टर्न होना शुरू किया।
जी। लॉ के प्रति फैंटास्टिक।
और उसके बाद जो हर प्रदेश में एक एक लॉ स्कूल स्टार्ट हो गया।
जी।
अभी आंध्र प्रदेश उस समय पर था तो दो हो गए थे, दामोदरन संजीवा लॉ यूनिवर्सिटी वहाँ पर और तेलंगाना में नलसार।
जी। जी।
इस तरह हर प्रदेश में आज नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज़ हैं और अच्छी तरह से वो एजुकेशन दे रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, अच्छे स्टाफ है वहाँ पर, यूजीसी का अच्छा रोल है उसमें।
जी। जी।
तो वहाँ से जो बढ़कर जो पढ़कर बच्चे आते हैं, वेरी एक्टिव, वेरी, और लॉ एजुकेशन भी वैसे बढ़ गया है हर जगह पर।
जी।
ये काम था बार काउंसिल ऑफ इंडिया का और मैं बार काउंसिल ऑफ इंडिया का सदस्य रह चुका हूँ।
जी।
वैसे तो हमारा जो काल जो था वो सिर्फ पाँच साल के था, लेकिन मैंने आठ साल किया है क्योंकि उस टाइम पर स्टेट का डिवीज़न था और हाई कोर्ट डिवाइड नहीं हुआ था, तो तब तक मुझे कंटिन्यू करना पड़ा।
अच्छा। ओह!
तो इस आठ साल में मैंने सारे देश में सारे लॉ कॉलेजेस को मैंने कई लॉ कॉलेज मैंने विज़िट किया है और देश में ही नहीं सारे विदेशों में मैंने जैसे यूके और आयरलैंड, पेरिस, फ्रांस में, श्रीलंका में, जहाँ भी बच्चा, ऑस्ट्रेलिया में, जहाँ भी इंडियन स्टूडेंट्स पढ़ते थे वहाँ यूनिवर्सिटीज़ में, हम उस यूनिवर्सिटीज़ में जाके सिलेबस देखते थे कि क्या हमारे इंडियन लीगल सिस्टम के लिए, इंडियन लीगल प्रोफेशन के लिए ये फिट होता है या नहीं होता है।
जी। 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 गुड प्रैक्टिसेस।
तो इसके लिए हम लोग प्रवास करते थे विदेश पर भी।
जी।
और उसके बाद जो है हम इंस्पेक्शन करते थे लॉ कॉलेजेस का।
अच्छा।
और लॉ कॉलेज का किसी कोई, कोई स्टैंडर्ड नहीं है तो उस लॉ कॉलेज को हम परमिशन नहीं देते थे।
जी। अच्छा।
और आज जो आप यहाँ देखते हैं हैदराबाद में सिम्बियोसिस हो या नरसी जी मोहन जी हो या बड़े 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 जो नलसार भी जो है उसका भी हम इंस्पेक्शन हमने किया था, बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने किया था।
अच्छा।
और उसको हमने परमिशन देने के बाद ही वो स्टार्ट कर सकते हैं। तो इस कारण जो है बार काउंसिल ऑफ इंडिया का जो मैं लीगल एजुकेशन कमेटी में भी मैं सदस्य था। तो इस लीगल एजुकेशन कारण मुझे एकेडमिक्स, लीगल एकेडमिक्स से मेरा जो है संबंध रहा।
अच्छा।
और मैं एक प्रोफेसर का बेटा हूँ, मेरे पिताजी प्रोफेसर थे, तो एक टीचर का बेटा थोड़ा एजुकेशन के साइड थोड़ा इंटरेस्ट रुचि रहेगी।
फैंटास्टिक।
और मेरा भाई भी प्रोफेसर था, वो भी एन I T Warangal का डायरेक्टर था, अभी रायपुर में डायरेक्टर है, तो वो भी एजुकेशन फील्ड से जुड़ा हुआ है।
जी। अच्छा। जी। जी।
एक तरफ मैं लीगल एजुकेशन से, वो लोग इंजीनियरिंग एजुकेशन से, तो ये ये जो फैमिली में भी वो ब्लड है, उसीलिए उसमें हमारा एकेडमिक से चलेगा।
जी, जी, जी।
और लेकिन क्या है कि मेरा बेटा भी इंजीनियरिंग करके लॉ कर रहा है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस कर रहा हूँ।
अच्छा।
तो आज जो है लीगल प्रोफेशन जो है इसका डायनामिक्स चेंज हो गया।
बिल्कुल।
आज लोग समझते हैं इतने वकील बन गए कैसा चलेगा, कोई घबराने की बात नहीं है। कितने भी वकील आ जाए, वकीलों के लिए केसों की कोई कमी नहीं रहेगी।
कमी नहीं है, बिल्कुल।
वकील का मतलब ये नहीं कि कोर्ट को ही जाना, ये नहीं है। आप ड्राफ्टिंग कर सकते हैं, आप आर्बिट्रेशन कर सकते हैं, आप एन सी एल टी में जा सकते हैं।
जी।
आप कई कितने फोरम्स हैं आज वकीलों को आज अपना मतलब अपनी प्रोफेशन को सामने ले जाने के लिए।
जी।
तो कोई घबराए नहीं, जो जो स्टूडेंट है कितने बहुत एरियाज है जहाँ पर वो कमा सकते हैं।
वाह! जी।
और ये एक ऐसा ही प्रोफेशन है कि कोई भी प्रोफेशन इतना नहीं कमा सकता। और डॉक्टर क्या लेकर मैं कितना एक ऑपरेशन करेगा दस लाख ले सकता है, बीस लाख ले सकता है, लेकिन एक वकील एक मिनट अगर आर्ग्यू करता है तो वो बीस लाख पचास लाख भी ले सकता है वो, और वाइट में लेता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
वो भी बताऊंगा मैं आपको, सुप्रीम कोर्ट में ऐसे वकील है जो लाखों में लेते हैं और वाइट में लेते हैं और इनकम टैक्स भी भरते हैं, और ये टैक्स पेयर्स भी है वकील है।
वाह!
तो मतलब ये एक, एक अच्छी प्रोफेशन, नोबल प्रोफेशन है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और लीगल प्रोफेशन से एक सबसे बड़ी बात मैं आपको बताऊंगा कि जो लीगल प्रोफेशन से जुड़े थे उनका जो भूमिका, जिनकी जो भूमिका थी हमारे फ्रीडम मूवमेंट में सबसे ज़्यादा थी। गांधी जी वकील थे, नेहरू जी वकील थे, और उसके बाद पटेल जी वकील थे।
अच्छा। ओह!
और पटेल जी के बारे में आपको मतलब ये बताऊंगा कि कितना उनका प्रोफेशन से मतलब जुनून था और कितने सिंसियर थे और कितने इंडस्ट्रियस थे।
जी।
एक बार वो केस कर रहे थे कोर्ट में, क्रॉस एग्जामिनेशन चल रहा था, तो सडन में किसी ने एक उनको एक चिट्ठी भिजाई, वो देख लिए, थोड़ा चमका है जो उनको ज़रा दो तीन मिनट के लिए वो ज़रा रुक गए, फिर बाद में उसको दबा के पॉकेट में लगाया।
जी।
वो जज साहब देख रहे थे कि क्या है, पटेल साहब थोड़ा चौकन्ना हो गया, क्या हुआ, कुछ होगा।
जी।
लेकिन उन्होंने केस किया, केस करके फाइल को बंद किया और निकल रहे थे कि जज साहब ने पूछा क्या पटेल साहब आपके चिट्ठी आई थी, आप ज़रा थोड़ा ये घबरा गए थे, क्या बात है?
ओके।
तो क्या मेरी बीबी की मौत हो गई सर, मुझे जाना है। अब देखिए ये सरदार Patel जो है अपने बीबी की मौत के लिए भी होने के बाद भी जा रहे हैं, लेकिन वो केस ख़त्म करके जाएंगे।
Oh my God! Case खत्म करने के के बाद।
ये जो है प्रोफेशनल कमिटमेंट, ये अब हमारे नौजवान जो है हमारे सीखने, कोई भी प्रोफेशन, लीगल प्रोफेशन नहीं, किसी भी प्रोफेशन में जब हम एंटर होते हैं तो उस, उस प्रोफेशन को हम न्याय करें।
वॉव! जी। जी, जी।
ये बात हमारे नौजवान को सोचना चाहिए। सब हमारे जो किसी भी प्रोफेशन में, चाहे इंजीनियरिंग हो, अगर अच्छे इंजीनियर बनते हैं ना तो पुल अच्छा बनेगा, नहीं तो पुल गिर जाएगा।
जी। <laughs> फाउंडेशन स्ट्रांग होना चाहिए।
फाउंडेशन अच्छा चाहिए।
ये एक बहुत ही आपने अ, मतलब खूबसूरत बात कही कि उस समय की जो आप आपकी जो जनरेशन है, जो अ, मतलब आज की जो जनता, जो यूथ देख रही है, हमारी मिलेनियल्स हम जिसे बोलते हैं, उसकी जो पहले वाली जो जनरेशन है, अपने काम के प्रति, अपने प्रोफेशन के प्रति जो जज़्बा रखती थी, जो उसका प्रेम था, जो उसका पैशन था अपने प्रोफेशन के प्रति, वो सरदार वल्लभ भाई पटेल जैसे लोगों में भी जो आपने एग्जाम्पल दिया अभी, अ, ये एक बहुत ही रेयर क्वालिटी होती है। बट ये जो अ, अपने फाउंडेशन से, अपने प्रोफेशन से जुड़कर उस अपने आप को एम्पावर करना, ये अगेन आज की जनरेशन में शायद ये कहीं ना कहीं लैकिंग है। और ये मेरा आपसे अगला सवाल ये भी है कि आप अपने इतने कई सालों के एक्सपीरियंस को लेकर, आपकी क्वालिफिकेशन के माध्यम से, आप आज की यूथ को, आज की जनता को क्या मैसेज देना चाहेंगे, प्रोफेशनली भी, एकेडमिकली भी?
नहीं ना, मैं तो यही कहूँगा कि आज की जो पीढ़ी है, युवा पीढ़ी, वेरी टैलेंटेड, इतनी टैलेंटेड पीढ़ी है।
अच्छा।
अब, अब मतलब अब देखिए, हम मैं मैं देखता हूँ कि मैं जब डिग्री में आया था तब मैंने टीवी देखा था, तब तक मैं टीवी मैंने देखा नहीं।
अच्छा। जी।
और टीवी डिग्री से पहले थोड़ा अभी स्कूल स्कूल ख़त्म हुआ था, डिग्री में आया तभी तभी टीवी आ रहे थे। हमारे घर के बगल में मेरे पिताजी के दोस्त थे, उन्होंने टीवी खरीदा, तो लोग वहाँ हम जाते थे देखने के लिए टीवी।
<laughs> जी।
और रामायण और महाभारत के सीरियल आपको याद होगा, तो रामायण जब याद आता तो लोग सारे आगे बगल के बच्चे आगे, जिन हाँ तो जिन घरों में टीवी नहीं होती तो आगे घर में वो टीवी देखते थे सिर्फ रामायण के लिए, वो समय खुल के रखते थे दरवाज़ा पूरा।
हाँ, बिल्कुल। हाँ, वो एक ओकेजन होता था सब बैठकर। <laughs> जी। <laughs>
लेकिन आज के पीढ़ी को पैदा होते ही उसको सेल फोन में उसको मतलब जन्म से उस कैसा जन्म हुआ है, कैसे उसको तब उठाया गया है, डॉक्टर किस डॉक्टर ने हाथ में पकड़ा है, वहाँ से लेकर हर व्यक्ति को हर दिन की बातों को मतलब इन्फॉर्मेशन ये चाहिए।
बिल्कुल।
और जो उसका टैलेंट ज़रूर ज़्यादा होगा, वो हाथ में हथेली में रोज़ टीवी देखता है, हथेली में दुनिया देखता है। <laughs> तो एक सिनेमा आए थे वर्ल्ड इन my pocket करके, वो जेब सारी दुनिया मेरे जेब में।
अच्छा।
अब दुनिया जेब में नहीं है, दुनिया हथेली में है। और इस युवा पीढ़ी के पास आज सबसे बड़ी जो शक्ति है वो है इंफॉर्मेशन, और वो इंफॉर्मेशन एज में है वो।
जी। बिल्कुल। जी।
ये डिजिटल इकोनॉमी, डिजिटल फील्ड में हम डिजिटल एज में है, तो इससे जो है नॉलेज भी बहुत बढ़ता है और लोग जो है।
जी। जी।
और इसके लिए क्या मैं कहता हूँ कि आज भारत की जो आबादी है दुनिया की सबसे बड़ी आबादी है, और इस आबादी में आज देश की युवता यूथ जो है ये सबसे ज़्यादा आबादी हमारे पास, हमारे देश में है।
जी। बिल्कुल।
किसी देश में इतना यंग कंट्री कुछ नहीं। आज 18 से 50 उस वर्ष की आयु में आज हम कम से कम 50 ज़्यादा प्रतिशत के लोग हैं।
जी।
लेकिन दूसरे देशों में जाएंगे आप, जापान में बुढ़े ज़्यादा हैं, जवान कम है।
जी, जी।
हमारे पास जवान ज़्यादा है, बुढ़े कम है।
जी।
ये हमारी शक्ति है।
जी।
और इसके साथ साथ एक बहुत बड़ी बात यह है कि आज कहीं भी आप दुनिया में जाइए, भारत के लोग वहाँ काम करते दिखेंगे, खासकर युवा, इंजीनियर्स हो, डॉक्टर्स हो या कोई भी हो, even non skilled also Indians ज़्यादा मिलेंगे।
बिल्कुल।
और ये हमारे आबादी बढ़ने को घबराने की बात नहीं है।
अच्छा।
हम जो है आज पूरे दुनिया में टॉप साइंटिस्ट जो है, आज टेन टॉप साइंटिस्ट अगर नाम लेंगे तो उसमें भारत उनका नाम आएगा।
<laughs> जी।
आज जो अमेरिका में top ten scientist in NASA पूरे इंडियंस हैं उसमें।
जी।
अमेरिका में, इंग्लैंड में लीडिंग डॉक्टर्स और लॉयर्स इंडियंस हैं।
जी।
वहाँ पार्लियामेंटेरियंस भी इंडियन, प्राइम मिनिस्टर खुद इंडियन है वहाँ पर, इंडियन ओरिजिन का है।
<laughs> जी।
आयरलैंड का प्राइम मिनिस्टर जो है इंडियन ओरिजिन का है।
जी।
आप फिजी का जो प्राइम मिनिस्टर बना था अपना ही बना था वो, बाद में बने कम है।
वर्ल्ड के जितने भी बड़े-बड़े कंपनीज हैं उन सबके सीईओ सारे इन
आज आज कनाडा में कम से कम पांच भारत मूल के वहाँ पर मंत्री हैं।
जी।
मतलब भारत और भारत के लोग आज पूरे विश्व में फैल चुके हैं।
जी।
नो इंडिया जो है आज पूरे विश्व में फैल चुका है। एक ज़माना ऐसा था जब हम बाहर जाते थे उसको ब्रेन ड्रेन कहते थे।
करेक्ट।
आपने इस देश में शिक्षा ली और बाहर जा रहे हैं, लेकिन आज ये देश के लिए गर्व की बात है कि सारा दुनिया, सारी दुनिया भारत की जो पीढ़ी है, युवा पीढ़ी चाहती है।
बाहर जाए।
आज IT में हो या मेडिसिन में हो या किसी भी सेक्टर में हो, आज 70 percent of the economy of the African countries are control by Indians.
जी।
ये बात लोगों को मालूम नहीं है कि आज इंडिया ने भारत क्या तरक्की की है।
हाँ, हाँ।
आज नाइजीरिया की रेलवे लाइन भारत बना रहा है।
जी।
आज हम भारत जो है, पहले हम बेगिंग बोल लेके लोगों दुनिया में जाकर पैसा मांगते थे, भिक्षा मांगते थे कि हमारे देश को, हमारे बच्चों को बचाओ।
वाओ!
और पी एल फोर एटी के अंदर हमको दूध का डब्बा मिलता था। आज हम दूध का उत्पादन ज़्यादा करते हैं, हम एक्सपोर्ट करते हैं, गेहूं एक्सपोर्ट करते हैं, चावल एक्सपोर्ट करते हैं, हम कुछ इंपोर्ट नहीं करते। एक ज़माना था इंपोर्ट करते थे।
इम्पोर्ट करते थे।
आज उसी तरह हम जो एक्सपोर्ट करते हैं, आज हम एच आर ह्यूमन रिसोर्स भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
जी।
ह्यूमन रिसोर्स हमारे लिए सबसे बड़ी शक्ति है।
बिल्कुल।
आज आज पूरे दुनिया में आज कहीं भी जाइए, भारत टेक्नोक्रेट्स जो है, India, Indian technocrats are demand. Cheap labour हो सकता है या बिकॉज ऑफ द टैलेंट हो सकता है और बिकॉज ऑफ द सिंसियरिटी हो सकता है कि भारत की युवा।
जी।
इसीलिए आप निराश मत होइए।
जी।
मैं मैं अपनी युवा पीढ़ी को यही बताना चाहता हूँ कि अगर आप काम करेंगे आपके लिए काम है।
जी।
युवा पीढ़ी आज भारत की शक्ति है और इस शक्ति को हमें प्रदर्शन करना है पॉजिटिव वे से।
वाह।
आपके लिए काम करने के लिए कई योजनाएं सरकार ने, बस काम करने के आपकी वो जुनून रहना चाहिए, आपके दिल में तमन्ना होनी चाहिए, आप ज़रूर आगे बढ़ेंगे।
जी।
ये पहला बात। दूसरी बात यह है कि आप ये मत भूलिए कि आप इस देश से जुड़े हैं और ये आपके, आप भाग्यशाली हैं कि हम सब भारत से जुड़े हैं, क्योंकि आज भारत जो है विश्व में एक लोग आज भारत की तारीफ़ करते हैं इसलिए कि हमारी जो संस्कृति है आज सब उस पर आदर करते हैं उसको।
सो स्वीट। जी।
योगा देख लीजिए, 156 कंट्रीज में योगा को ऑफिशियली सेलिब्रेट करते हैं।
जी। कंट्रीज।
ये हमारी भारत के संस्कृति की सबसे बड़ी देन है।
जी।
आज आयुर्वेदिक का मतलब बढ़ रहा है हर जगह, मतलब लोग आयुर्वेदिक लिए करना चाहते हैं।
जी।
आज वेजिटेरियनिज्म फूड बढ़ रहा है, उससे जो है वही भारत की एक सबसे बड़ी मतलब कंट्रीब्यूशन टू वर्ल्ड है इसके लिए।
हाँ। जी।
मतलब आज today India is recognised, it's no more snake charmers and rope walking, rope rope climbing country नहीं है अभी ये।
<laughs> Elephants on the road. <laughs>
ये आज वी आर नो ग्रोइंग. तो इसीलिए हमें गर्व होना चाहिए कि हम भारतीय हैं और भारत के लिए हम काम करें और भारत के जो we will become super power soon.
बिल्कुल।
आज फिफ्थ लार्जेस्ट में और 2027 में we will become third largest economy in the world और कुछ सालों में we will become super power. ये नहीं कि हम दुनिया में राज करें, सुपर पावर हम दुनिया को ज्ञान दें।
जी।
स्वामी विवेकानंदा जी आज सारे देश में मतलब विदेशों में भी छाए हुए हैं।
जी।
शिकागो में उनके भाषण से वहाँ से पूरे विश्व में आज जो स्वामी विवेकानंदा की जो सोच है, आज वर्ल्ड चाहता है कि आज भारत की तरह हम भी आगे बढ़ें हर चीज़ में।
जी। फैंटास्टिक। आपकी बातों से, आपके इस पूरे इंटरव्यू के दौरान एक चीज़ तो बहुत उभर कर आई है, आपका देश के प्रति जो जज्बा है, जो प्यार है, जो आप शायद बचपन से अभी तक और आगे भी हम चाहते हैं कि आपका देश के प्रति ये जो प्रेम रहा है, आप जो समाज सेवक जो मैं आपको बुला सकती हूँ <laughs> ये आप निरंतर इसी तरह कोशिश करते रहें। एक आपकी लाइफ की जर्नी से मैसेज मैंने ये भी देखा है कि आपके पिताजी चाहते थे कि आप इंजीनियर बने, बट आप में ये इंटरेस्ट था कि आप लॉयर बने। तो ये भी एक मैसेज है आज की जनरेशन के लिए, आज की आज की पेरेंट्स के लिए कि आपके बच्चे में जो टैलेंट है, आपका बच्चा जो करना चाहता है उसे करने की वो अपॉर्चुनिटी और फ्रीडम दीजिए।
करने एग्जैक्टली।
आपका बच्चा भी आप जो इंटरव्यू देख रहा है रामचंद्र राव जी का, होपफुली काफ़ी इंस्पायर होके लीगल इस प्रोफेशन में आगे बढ़े ताकि देश के काम आ सके, समाज के काम आ सके। आपका बहुत बहुत शुक्रिया रामचंद्र राव जी कि आज आप दूरदर्शन के स्टूडियो में आए, हमारे साथ जुड़े। हमें देश मोदी जी के इस इस गवर्नमेंट के बारे में, भाजपा सरकार ने जो ये खूबसूरत काम किया है नौ साल में तेलंगाना में भी, उससे हमें जागरूक कराया, हमें ऐसी ऐसी बातें बताई जो शायद मीडिया में आती तो होंगी बट हमने शायद देखी नहीं होंगी। बट इससे ये पता चलता है कि ये जो सरकार है वो आज की जनता से कितनी जुड़ी है। आपका इससे जो लगाव है, आप किस तरह से जो सरकार से जुड़े हैं, वो भी उसका भी आपने बहुत ही एक खूबसूरत हमें you know journey आपने अपनी बताई हमें। आपका जो देश के प्रति जज्बा है, पैशन है, उसे हम सलाम करते हैं। आप एक Sr Advocate के माध्यम से भी जो केसेस लड़ रहे हैं, लोगों की लाइफ में जो चेंज लेकर आ रहे हैं, आपके गुरु ने जो तीन प्रिंसिपल्स आपको बताए थे वो आप कितनी खूबसूरती से फॉलो कर रहे हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया फिर से कि आप दूरदर्शन आए, हमारे साथ जुड़े।
धन्यवाद।
इंटरव्यू अगर पसंद आया, आपने रामचंद्र राव जी की बातों से अपने जीवन में एक अगर इंस्पिरेशन लिया है, तो आगे भी इसी तरह से दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम Chameli में जुड़े रहिए। हमारी सार्थक ये कोशिश रहती है कि हम ऐसे लोगों से आपकी मुलाकात करवाएं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को एक माध्यम बनाकर देश को, समाज को एक बहुत ही खूबसूरत जगह बनाई है रहने के लिए। रामचंद्र राव की ज़िंदगी से इंस्पिरेशन लीजिए, देश के प्रति उनका जो प्यार है, उन्होंने किस तरह से उसे एक बहुत ही कंस्ट्रक्टिव दिशा दी है, एक एडवोकेट बन के, एक समाज सेवक बनकर। इस इसका एक बहुत ही आज हमने खूबसूरत इंटरव्यू देखा। दूरदर्शन के साथ जुड़े रहने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेचा आप सबसे विदा लेती हूँ। जय हिंद।